Hello friends, welcome to the auto show. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे हीरो के एक नए ब्रांड के बारे में, जो है वीडा। वीडा ब्रांड के अंदर हीरो अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल को लॉन्च करेगा और हीरो ने फ़िलहाल हाल ही में जो अपना सबसे पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च किया है उसका नाम है we one. We one एक Electric scooter है जिसके दो वेरिएंट आएंगे, वीडा we one pro और वीडा we one plus. दोनों की ही अगर बैटरी कैपेसिटी की बात की जाए तो बहुत माइनर सा डिफरेंस है। जो प्रो है उसके अंदर थोड़ी सी बड़ी बैटरी लगाई गई है जो है 3.94 किलोवाट और वीडा we one plus के अंदर 3.44 किलोवाट की बैटरी प्लेस की गई है। क्योंकि वीडा we one pro के अंदर एक बड़ी बैटरी है तो उसकी रेंज भी ज़्यादा है, वो 165 किलोमीटर तक जा सकता है और जो वीडा we one plus है वो 143 किलोमीटर तक जा सकता है। दोनों की अगर टॉप स्पीड की बात की जाए तो दोनों ही वेरिएंट की जो टॉप स्पीड है वो ऑलमोस्ट सेम है। दोनों ही वेरिएंट की जो टॉप स्पीड क्लेम की गई है वो है 80 किलोमीटर पर आवर। अगर चार्ज करने की हम लोग बात करें कि फास्ट चार्जिंग पे ये जो बैटरीज़ हैं ये कितना टाइम लेती हैं, तो टाइम लगेगा तकरीबन 1.2 किलोमीटर पर मिनट। मतलब जब आप इसको चार्ज करेंगे तो हर मिनट में चार्जिंग इतनी होगी कि आप अगर एक मिनट चार्ज करते हैं तो आपका scooter 1.2 किलोमीटर चलेगा। ओवरऑल अगर बात की जाए तकरीबन सात घंटे तक लग सकते हैं बैटरी को ज़ीरो से हंड्रेड परसेंट तक चार्ज होने में। अगर ज़ीरो से एटी परसेंट चार्ज करोगे घर के अंदर सिंपल चार्जर से तो तकरीबन ज़ीरो से एटी परसेंट चार्ज होने में सिक्स आवर का टाइम लगेगा। सीट वाइड दी गई है, वाइड सीट है, कंफर्टेबल सीट है। इंफॉर्मेशन के लिए टी एफ टी डिस्प्ले लगाया गया है सेवन इंचज़ का, जो कि काफ़ी ज़्यादा डिटेल प्रोवाइड करता है। डेट, डे, टाइम, कितना आपका scooter जा सकता है। इसके अंदर डार्क मोड है, इसके अंदर लाइट मोड है और इसके अंदर एक ऑटो मोड है खुद से एडजस्ट करने के लिए। आप इसकी ब्राइटनेस को लो हाई कर सकते हैं। काफ़ी सारे फीचर्स हैं। ये जो वीडियो है ये एक ओवरव्यू वीडियो, इसके अंदर हम बहुत ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे, एक ओवरव्यू के हिसाब से हम लोग बात करेंगे। तो वीडा we one जो Electric scooter है इसके अंदर जो अपने को बूट स्पेस मिलता है, जो डिग्गी है वो 26 लीटर की है। लेकिन 26 लीटर में आप ऐसा ना सोचें कि भाई बहुत बड़ा अपने को एक एरिया मिलने वाला है चीज़ें रखने के लिए। उसका रीज़न ये है कि जो ये बूट स्पेस है ये दो पार्टीशन में बटा हुआ है, आगे और पीछे। आगे वाले पार्टीशन के अंदर नीचे की तरफ बैटरीज को प्लेस किया गया है। दो बैटरीज मिला के टोटल मैंने आपको पावर बताई थी कि वीडा we one plus के अंदर three point four four kilowatt hour की बैटरी है and vida V one pro के अंदर three point nine four kilowatt की बैटरी है। तो फ़िलहाल मैं ये कहूँगा कि ये जो scooter है इसके अंदर जिस तरह की डिज़ाइनिंग की गई है काफ़ी ठीक लग रहा है। कुछ लोगों को हो सकता है कि नापसंद हो, लेकिन जो scooter है उसमें एक प्रॉपर फील है बिग scooter वाला। तो ये अच्छा खासा एक वाइड scooter है। इसके बारे में कभी और ज़्यादा डिटेल में बात करेंगे किसी और वीडियो में। फ़िलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।